डमश्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तूलारासी के महारासी फल के बारे में कि यह दिन तूलारासी वालों के लिए केसा रहेगा किन कीन चीज़ों से इनको फाइदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइप केसे रहेगी केरियर केसा रहेगा बिजनेस और बैपार केसा रहेगा और स्वास्ते की महतपुन जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबरंग के क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको यह उपाई बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना सके तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिपिकिसन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे नीव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलि दोस्तों बात करते हैं कि केसा रहेगा तूला रासी वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं किया आज आपके लिए पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती शुखत समय है सोचवे बिस सभी काम पूरे होंगे परिबार के साथ किसी मांगलिक काम में सामिल होने का मौका भी मिलेगा मोजोदा ग्रहिस्तिती बहुती अनुकुल है संतान पक्ष की तरब से अच्छी खबर मिल सकती है धार्मी तता अधात्मी कार्य में भी आपका विश्य सुरुजान रहेगा यसे अपने अंदर अधवुद सांती और उड़्जा महसुष करेंगे खुद के लिए शोपिंग करने का भी मौका मिलेगा दोस्तों आज कुछ बहतर करने का उमंगवा जोस रहेगा और आप कामया भी रहेंगे आपके परियासों से पिछले कई समय से चल री कोई समस्या भी दूर होगी परिवार लोगों से छोटी मोटी जरुतों का भी आपको ध्यान रखना बहुत ही खुसी परदान होगा दोस्तों समय आपके लिए बहुत ही अनुकुल है लेकिन कोई भी फैसला लेने में अच्छे सोच से विचार कर लें आज आप कुछ एसे लोगों से मिलेंगे जो कि आपके लिए उपयोगी सावित होंगे आप अपने लक्ष को भी हासिल करने में बहुत की कम्याब रहेंगे विद्यार्थी और अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान देंगे साथी साथ दोस्तों अगर कोई संपति समधित समस्या चल रही है तो आज उसका हल मिलने की पूरी उमीद है धनलाप के योग हैं दोस्तों और सुबचिंतकों का उचित सहयोग बना रहेगा तथा आपके जनावत तरीकिये दोराकार करने की परनाली से कई कारिये सुचारू रूप से संपन भी होते जाएंगे दोस्तों आज आज आपके कोई में हैत्यपून एक्छा पूर्ती होने की प्रवन शाभ होना है साथी अनुविव और जिम्मेदार युनों का मारदर्सन भी मिलेगा जीवन की वारिकिया पर गंभिरता से मुल्लकान करेंगे तदा यह परिवर्तन आपके जीवन में खुशियान लेकर आएगा बच्चों से सबंदित चर्री किसी समस्या का समाधान मिलने से आपको रहत मेंसुस होगी आपकी कड़ी मेहनत और प्रयासों से कई महत्पून रास्ता खुलने वाला है साथी आर्थिक परेशानियों से कुछ हद तक निजात मिलेगी यह समय अपने व्यक्तिकत दिन को वैस्तित रखें दोस्तों काफी समय से रुकोवे कार्यों में अज गती आएगी और आप अपनी पारवारिक जिम्मेदरियां का निर्वाहन करन में समक्ष भी रहेंगे और देनिकार परनाली भी समार रुप से चलती रहेगी दोस्तों समाजी गत्वा राजतिक मीटिंग में भी शामिल होने का आफसर मिल सकता है कोई पारवारी यत्रा का भी प्रोग्राम बन सकता है किसी काम को पूरा हिम्मत वा लागन शिक अंजाम देने से आपको बहुत ही अनुकुल परनाम हासिल होंगे साथे साथ अपने लक्ष को हासिल करने के लिए कि गई मेहनत के अनुकुल परनाम मिलने वाले हैं दिल की वजाए दिमाग से निलने लें इसे आप अपने कारिपनाली को और अधिक बहतर बना पाएंगे दोस्तों आज आप एसे लोगों से मिलेंगे जो कि आपके लिए उपियोगी शाबित होगी अब अपने लक्ष को हासिल करने के लिए काम याद भी रहेंगे वहां को अपने केरियर से समंदी किये गए परियासों से समंदी कोई सुब समाचार मिलेगा वैस्ता के वावजुद आप अपने लिए और परिवार के लिए समय निकाल लेंगे तदा कुछ परिवारी महतेपुन फैस ले लेने में भी आपका विश्यस योगतान रहेगा दोस्तर पिछले कुछ समय में जो काम सोच के रखे थे अब वह चालू कर दें आपका अवस्यकार शफल होंगे और एक चमतकारी के रूप में आगे भी बढ़ेंगे तोस्तर इस समय आपका ग्रेसिती उत्तम बनी हुए है आर्थी योजना इसे समंदित कोई लाब आसाने से भली भोती होगा धार्मी तता अद्याद में गती विदियों में कुछ समय वेतित करने से आपको शिकुन मिलेगा तो व्यक्तित में भी निखार आएगा घर के रखरखाव समंदिय योजना बन रही है तो वास्तु समस्त नीमों का भी पालन करना उचीत रहेगा अपने किसी खास हुनर को निखारने का प्रयाश करें और आपकी परतिबा उभर कर लोगों के शामने भी आएगी दोस्तों के साथ परिवारी गेट टूगेदर रहेगा समय सुखनामा और मनरजन पूर्न भेतित होगा वैस्ता भरी दिन चारिया की ठाकान भी दूर होगी तिधा आपसे सलाम मस्त वराद बच्चों के लिए समंधित किसी समस्तिया का भी निवारन होगा दोस्तों किसी भी तरकी दुविदा की स्ती में परिवार्जनों की सला लेना आपकी परिशानियों को हल करेगा समय आपके लिए सकार्त में परिवर्टन ला रहा है चर्री उतर पुतल से भी रहत मिलेगी दोस्तों आपके नेगेटिव के बारे में बात करें तो दोस्तों दूसरे के मामला में हस्तिशिप करने से बचें और अपने ही काम से मतलब रखें किसे सारजनिक अस्तर पर बाद भी बाद होने जैसी इस्ति बन रही है कुसमें आत्म मनन और चिंतन में भी आवश्य लगाएं घर के वारिश सदस्रे के मान शमान और स्वास्त के परति सजग रहें रुपे पैसे के माल में किसी पर भी विश्वास न करें कोई आपको धोखा भी दे सकता है संतान की कुई नकारत में गत्ति विदी की पता चलने से मन ने खिंड़ने रहेगा पर तो समस्या को सामती पूर्ण तर्की से सुलजाने का प्रयाश करें दोस्तों कुछ नहीं जिम्मेदारियां आने से व्यास्ता बढ़ेगी इसमें कोई नुकसान होने जेस्ति-स्ति बन रही है इसलिए हिसाब किता समन्दिक कारें को साबधाने से करें बिना बात किसी से बिना उल्जें कोई भी समस्या आने पर उसके निवानन के लिए उसकी त भी आगे नहीं बढ़ता है इसलिए गुस्य पर काबू करेंगे तो आवस्य आप आगे बढ़ेंगे और कोई भी समस्या को आपको जहलना नहीं पड़ेगा युवावर्ग अपने लक्षों को आँख से ओलजना होने दें नकर्तमों और व्यर्थ की गत्तिविदियां से द दोस्तों व्यावसा में इस समय अपने उर्जा और अपने जन संपर को और अधिक विस्तिरित करने में लगाएं आपको कोई नई सूब अपसर फ्राप्त होंगें मुश्किलों के वावजुद आप काम्यावी हासिल कर लेंगें आपका ग्रीशति अनुकुल बनी हुए है कारशत में केगे बदलाप के सकार्तों पर ना मिलेंगें इसलिए पूरी मेहनत और एगरता से अपने काम पर ध्यान दें व्यावसा समिंदी किसी भी तरह का लेंद देंज करते समय बहुत अधिक साबधानी बरतने की जरुत है तो व्यावसा समिंदी उल्जने अभी बनी रहेगी अनुवी लोगों के सहयोग और मार्दसन आपके लिए सहायक रहेगा नोकरी में कारभार बाढ़ाने की बज़े से तनाव रहेगा बेटर होगा कि अपने कारभार को दूसरों के सब बाटने का प्रयाश करें अब अपनी युगता और परतिभाग कही फैसले लेने में समख्ष रहेंगे इसमें मार्केटिंग समंदिक कारें को अस्तागीती रखें नोकरी में भी टार्गिट हासिल करने की फूरी संभावना है तोस्तो सरकारी कारें में आ रहे हैं रुकावटे दूर होगी नेकार की सुरुवात करने के लिए भी समय अनुकूल है कोई भी वेक्साइट नेने लेने में लापरवय न करें अन्यता कोई वेहतरिन उपलवदी हाथ से निकल भी सकती है दूस्ता कारेशित में इस समय बहुत महनत और वेस्ता बनी रहेगी साथ ही आपका प्रभावा दबदबा बना रहेगा अपनी करपरनाली में कुछ परिवर्टन लाना जरूरी है सरकारी सेवरात लोगों को ओफिस समन्दी किसी बदलाब की सुचना मिल सकती है वेबसाइक परेशनिया धूर होगी कारे में गती आएगी करमचारी ता इस्टाप पूरी मन योग से कार को गती देंगे किसी अनुभी वेबसाइक जानकारियां का आदान परदान भी रहेगा उन्हीं बात करें तो लव लाइव की परवारे में सुखद और प्रेम कुन माहोल बना रहेगा प्रेम समंद में गलत फेमिना उपद ने दें दोस्तो दामपत जीवन में उती समांजस रहेगा योआवर व्यक्त के प्रेम समंद में समय नशना करके कारे में पर ध्यान दें दोस्तो व्यक्तिगत गत्री विदियां के साथ-साथ विवायत समंदों में भी समांजस बना रखना जरूरी है प्रेमी प्रेमिका को डेटिंग करने का बहतरी समय मिलेगा पती पत्नी के बीच खटी मिटी नौक जोंक रहेगी विवायत के प्रेम समंदों प्रागार होंगे परियादा का ध्यान आवासर रखें दोस्तों घर के सदस्टर के बीच आपसी तालमेल परिवारी वतारन को सुख़त बना कर रखेगा प्रेम समंदों को भी विवाय के लिए परिवारी स्विक्रिति मिल सकती है दोस्तों आपके स्वास्त को लेकर देखा जाए तो त्वाचा समंदी अलर्जी जैसी समस्या बढ़ सकती है पोलिशोन और धूप से अपना बचाब रखें बर्तमान मौसम की बज़े से गले में इंफेक्शन और खांसी जुकाम की समस्या रह सकती है लापरवय बिल्कुल न बढ़ते हैं और उचित इलाज लें दोस्तों ज़्यादा मेहनत और परिश्रम का असर स्वास्त पर पड़ेगा कुछ समय अपने आराम के लिए भी निकालना जरूरी है घर के किसी वारिश सदस्य के स्वास्त के लेकर चिंता रह सकती है उनके इलाज के लिए लापरवाई न करें दोस्तों किसी वाद को लेकर सिर्दर और तनाव रहेगा समासियां को सांती पूरे तरीके से सुलजाने का प्रयाश करें साथी योगा और मेडिसन जैसी गत्ती विदियां पर ही ध्यान दें आपके सरित तंदुर्स और फिट रहेंगे कभी-कभी नकारत में विचार आपके मनोबल में कमीला सकते हैं उत्तम परवर्ति की लोग के साथ कुछ समय आवसे वितित करें तो स्वास्त का भी ध्यान रखें आपका स्वास उत्तम रहेगा दिन्चारिया और व्यास्ता खानपान की समंधि गत्ति विदियां को व्यस्तित रखें जिस्ता बात करता आपके उपाय के बारे में भगवान सिफ को खुश करने के लिए स्वामबार के दिन चंदन अक्षत दूद धतुरा गंगाजल बेल पत्र या आंकले का फूल चड़ाएं समंबार के दिन भगवान भोले नात को घी शकर और गेहों के आंटे का भोग लगाएं इसके बाद उनकी आरती करें दोस्ता आपके घर में किसी के साधी नहीं लग रहे हो या कोई पुराने दिक्कतें चल रहे हो तो दोस्तों आज नंदी बाबा को रोटी में गूड मिला के खिलाएं इसे दोस्तों आपकी सभी महनों कामनाएं पूर्ण हो जाएंगे दोस्ता आप बात करें ता आपका भागिसाली रंग और भागिसाली आंक क्या है दुस्ता आपका भागिसाली रंग पीला है और भागिसाली रंग आठ है दुस्ता भागवान भोले नात का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल्शे कॉमेंट बॉक्स में जै महाकाल जडूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जडूर करें धन्यवाद।